जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, ऐसी कामना दिल से करते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि पितृपक्ष जो है आने वाला है और पितरों का आगमन जो है होने वाला है, तो आप किस तरह से अपने पितरों का आगमन करेंगे अपने घर में और किस तरह से हमें जो है पितरों का श्राद्ध करना है या फिर उनका स्वागत जो है आपको किस तरह से करना चाहिए, बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर बनी रहे, आपका परिवार सुरक्षित रहे, मंगलमय रहे, ऐसी कामना करते हैं श्री बालाजी महाराज की कृपा से, उनकी आशीर्वाद से आपके परिवार पर हमेशा सुख समृद्धि का वास रहे। अगर घर के पितर आपके आगमन के लिए आ रहे हैं, क्योंकि श्राद्ध पक्ष है, इसमें ऐसा महसूस होता है जब भी व्यक्ति सोता है तो उनको पितर दिखाई भी देते हैं आगमन में, कहीं सफ़ेद कपड़ों में या कोई किसी भी प्रकार से। तो इस प्रकार से मान लो आगमन जो है पहले ही आने से पहले संकेत हो जाता है। देखिए, कल की वीडियो में हमने बताया था कि पितर और ऊत पितर में क्या फ़र्क है और आपको क्या किस प्रकार से, अगर आप अपने पितरों का श्राद्ध निकाल रहे हो और श्राद्ध निकाल रहे हो किसी भी, मैं इसके अंदर ये नहीं है कि पितृ पक्ष है तभी बता रहा हूँ, अगर किसी भी पितर का आप श्राद्ध निकालते हो या कनागत करते हो तो उससे पहले आपको उसके आगमन की किस प्रकार से तैयारी करनी है। मान लो एक सम्मान, कोई भी व्यक्ति हो, सम्मानजनक उसको रिस्पेक्ट चाहिए, चाहे कोई भी हो। अब जैसे ये है, अगर मैंने कहूँ कि यहाँ से भाग जाइए तो ये कैसे फील करेंगे? बैड फील करोगे।
हाँ जी, हाँ जी।
अगर मैं कहूँगा कृपा स्थान ग्रहण कीजिए और यहाँ स्थान लीजिए और यहाँ विराजिए, तो ये अच्छा गुड फील करेंगे। तो इसी प्रकार से कोई भी आपका देव पितर, आपका बड़ा पितर, घर में जब उनका श्राद्ध होता है या उनका आगमन होता है तो हमें किस प्रकार से उनका आगमन करना चाहिए और किस समय का पहरा होता है इनके आने का, मैं ये भी आपको बताऊंगा कि किस समय आपका इनके पहरे का आगमन करना है और इनके पहरे का स्वागत करना है। देखिए, पितर वो चीज है जो अगर सही ढंग से आपको समझ में आ गए, आपके घर के देवी देवता हैं ये, आपके घर के श्रेष्ठ देव हैं जिनके कार्य आपके हर कार्य में आप इनको मनाकर चलोगे तो कभी पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये आपके माँ बाप का आशीर्वाद है। और उसी दौरान, अब इस दौरान मैं ये भी बताऊंगा, जैसे कई लोगों का क्वेश्चन थे मेरे से, सवाल थे कि गुरुजी उन्होंने फ़ोन करके पूछे, आज तो मैंने नंबर बंद कर रखा है, आज तो मैंने नंबर बारह बजे के बाद ही बंद कर दिया था, क्योंकि आज मैं अपनी लोकल चौकी पे बैठा था। तो उसके बाद क्या है कि जब उनके सवाल थे कि गुरुजी क्या पितृ पक्ष में क्या हम कोई नए वस्त्र या कोई इस प्रकार से ग्रहण नहीं कर सकते या ऐसा क्या है? देखिए, पितृ पक्ष में क्या होता है कि पितरों की आपको शुद्धि करनी चाहिए पूर्ण रूप से, पितरों के प्रति इसमें नई चीजों का कोई वो नहीं है। ये एक पितृ पक्ष जो है, इस समय आप अपने बच्चों को कोई नवी चीज वगैरह नहीं खरीद सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, जो आप पहले ही खरीद सकते, कई चीजों पे इसमें कई चीजें इसमें वर्जित होती हैं। तो अब आपने क्या करना है कि जब पितृ आपके आगमन के उनकी तैयारी, मान लो अगर किसी का पूर्णिमा पर है, ये सोलह तिथियां जो होती हैं, इन सोलह तिथियों में जिस भी व्यक्ति का श्राद्ध होगा या किसी का अष्टमी पे होगा, किसी का नवमी पे होगा, किसी का सप्तमी पे होगा, तो आपने अगर आप उन पितरों को पूज रहे हो, मान रहे हो, तो आपने, मैं आज ये भी बताऊंगा कि प्रेत भी ना खा पाए। मान लो अगर आप, आप खिलाना चाहते हो पितरों को और आकर वो उस पर प्रेत भांजी मार जाए या कोई प्रेत खा जाए, तो उसके ऊपर भी मैं आपको बता रहा हूं कि किस प्रकार से आपको कार्य करना है। मान लो अगर मान लो किसी भी पितर का जो है, मान लो चतुर्थ चतुर्थी पे है या कोई पंचम तिथि है या कोई षष्ठ तिथि है, तो इस तिथियों पे या कोई सप्तमी पे है, तो आपने क्या करना है, ये सारी तिथियां चलेंगी, सोलह तिथियां जो है ये सारी तिथियों पे श्राद्ध चलते हैं।
चलेंगे हाँ।
मैं सभी के लिए ये बात बता रहा हूं। एक दिन पहले एक जल का लोटा आपने लेना है, जल का लोटा होना चाहिए, तांबे का लोटा होना चाहिए, उसके ऊपर कलावा लपेटना है आपने। घर का बड़ा मुखिया जो होगा, जो घर में ज्येष्ठ पुत्र है या कोई बड़ा व्यक्ति है, घर का मुखिया है, वो कलावे के लोटे से कलावे पे ऐसे इस प्रकार से बांधना है और उसमें थोड़े से अक्षत डालने हैं। अक्षत मीने चावल, चावल डालने हैं। ये जो कार्य करना है आपको रात को साढ़े आठ, नौ, साढ़े नौ या दस बजे से पहले, जब घर के सभी सदस्य घर के अंदर हो, मान लो घर से बाहर ना हो, जो घर की स्त्रियां हैं वो अपना साइड में खड़ेंगी और जो घर के जो ज्येष्ठ पुत्र हैं वो, उन्होंने क्या करना है, पहले जो घर की देहली होती है, मुख्य जो हमारा मुख्य दरवाजा होता है, उस देहली को आपने लीपना है।
मेन गेट
लीपना कैसे है, जैसे कि जो जल है जिसमें अक्षत है, तो ओम पितृदेवाय नमः, आपने उस अक्षत का जो जिसमें चावल है मतलब डाले हुए हैं, आपने क्या करना है, थोड़े से तिल भी लेने हैं, सफेद तिल, बिल्कुल प्योर सफेद तिल होने चाहिए और अक्षत उस जल के अंदर होने चाहिए।
जल
और आपने जो देहली होती है ना, देहली, घर की देहली होती है, मेन दरवाजा, जहां दरवाजा बंद होके क्लोज होके बंद होता है, उसके नीचे का हिस्सा जो देहली माना जाता है, तो उसको आपने लीपना है।
पानी से।
ऐसे लीपना है। घर के जो पोते हैं, पोतियां नहीं पोते हैं, और जो भी घर में जितने भी मर्द हैं सब उस देली से बाहर निकाल देने हैं। और बाहरी व्यक्ति जो घर का बड़ा मुखिया होगा वो ही उस देली को लिपेगा और हाथ जोड़कर प्रार्थना करेगा। जिसका श्राद्ध है, जैसे कि कोई आपका ताऊ है या कोई आपका पिताजी है, तो आपने प्रार्थना करनी है कि हे श्री, हे मेरे पिताजी, आप आइए और अपना आपका स्वागत है, आगमन है हमारे घर में, हम आपकी संतान हैं और हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपका श्राद्ध, जैसे कि कल श्राद्ध है, जैसे कि तो एक दिन पहले, अगर कल श्राद्ध है तो एक दिन पहले इस प्रकार से आगमन स्वागत करना है आपने।
पिछले दिन रात्रि के टाइम करना है ना?
रात्रि के समय, रात्रि के समय जब उसमें क्या होगा, जब सारे घर के सदस्य जो होंगे, जो व्यक्ति मर्द होंगे, वो सारे बाहर होंगे और सबने प्रार्थना करके दिल्ली को लीपने के बाद ऐसे कहना है कि पिताजी आइए, पिताजी आइए, ऐसे अगर माता है तो माताजी आइए, ताऊ जी आइए, दादाजी आइए, दादी जी आइए, हम आपका स्वागत करते हैं।
हाँ, जब सोते हैं। हाँ, या माता जी।
और उस प्रकार से आपने करके इन पितृ पक्षों में आपको लहसुन प्याज वर्जित है, लहसुन प्याज का सेवन नहीं करना, तामसिक चीजों का सेवन नहीं करना, दारू का सेवन नहीं करना, चिकन का सेवन नहीं करना। अगर याद रखना कोई व्यक्ति इस प्रकार के कार्य करता है, जानबूझ के करता है, तो पितृ ठिकाने लगा देंगे आपको। अब कई लोग अपने चाहे व्यक्तिगत व्यक्तिगत कमेंट किसी भी प्रकार का दे सकते हैं, क्योंकि जब अगर पितृ की शक्ति हम हमें जब अपनी घर की शक्ति को मनाकर नहीं चलेंगे तो भगवान से जब ये पितृ वार्तालाप करते तो कहते हैं ये तो हमें ही नहीं मानते तो आपको तो क्या मानेंगे।
हाँ
तो इसीलिए भगवान की जो दैविक शक्ति होती है वो भी आपका साथ नहीं देती है। तो इसलिए अपने घर की जो शक्तियां हैं उन्हें हमें मनाकर चलना चाहिए। और ये पितृ पक्ष है जि, जिनको नहीं था पता, जैसे आज से पहले कई लोगों को नहीं था पता था, तो इस प्रकार से आज पता लग गया, और पता लग गया तो इसका बेनिफिट उठाइए, बेनिफिट उठाइए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि हर व्यक्ति तक इस प्रकार का संदेश पहुंच सके और वो उन्हें आगमन और स्वागत की प्रक्रिया समझ सके। तो अगले दिन जो आप श्राद्ध की प्रक्रिया करते हो सुबह के समय, वो किस प्रकार करते हो वो आप जानते हो।
सुबह के टाइम, हाँ।
हर जग, हर जगह के रीति रिवाज अलग होते हैं, हर जगह का कार्य अलग होता है।
आपके रीति रिवाज।
तो इस प्रकार से आप अपने पितरों का आगमन का स्वागत कर सकते हो। अपने पितरों में आप जो भी देव पितर है या कोई भी पितर का श्राद्ध या करागत कर रहे हो। हाँ, अब एक बात और सुनना, एक चीज मैं आपको और बता रहा हूं, जब भी आप किसी भी व्यक्ति को कोई भी दान या किसी भी प्रकार का कार्य करते हो या किसी को कोई भी चीज आप अगर आप दान कर रहे हो तो याद रखना, अगर प्रेत आपकी वो चीज खा जाएंगे, अगर आप चाहते हो ना खाएं तो आपने संकल्प छुटवाना है।
जो भी खा रहा है।
जल का लोटा लेकर, थोड़े से अक्षत लेकर, थोड़े से आपने एक रुपए का सिक्का लेकर ब्राह्मण को कहना है कि मेरा संकल्प छुड़वाओ। बगैर संकल्प के चीज मत देना।
अगर आप उसी देव पितर तक इस प्रकार की चीजों को पहुंचाना चाहते हो, अपने पितरों को बलवान बनाना चाहते हो, तो बगैर संकल्प के चीज मत देना।
हाँ, उनका नाम ले
संकल्प जिस चीज पे जाएगा, गोत्र बाका दे, अपना गोत्र भी याद रखना, अपना नाम, अपना एड्रेस, अपना जन्म स्थान और कौन सा संवत है, वो सब ब्राह्मण, किसी ब्राह्मण, उक्त ब्राह्मण से ही संकल्प छुड़वाइए और संकल्प के दौरान ही उदान दीजिए। तो वो जब वो संकल्प छुड़वा देगा, चाहे कोई कुर्ता पजामा दे रहा है या कोई कुछ भी दे रहा है, कोई वस्त्र दे रहा है, तो उस पर वो संकल्प को छुड़वाकर संकल्प समेत याद रखना, जब भी किसी ब्राह्मण को भी दान देते हो या कोई भी आप भोजन दान दे रहे हो, वो संकल्प का जो चावल है और जो रुपया आपने संकल्प में लिया है वो उस प्लेट में ही ब्राह्मण के घर जाना चाहिए, अपने घर में नहीं रखना।
कोई वस्त्र दे रहा
यही गलतियां कर जाते हैं कि ये छोटी छोटी गलतियां भी बहुत बड़ा पतंगड़ बन जाती हैं। छोटी सी चिंगारी बहुत चीजों को उजाड़ सकती है। तो इसी प्रकार संकल्प का चावल भी ब्राह्मण के घर ही जाना चाहिए। तो ये मैंने कुछ बताया है, ऐसे बहुत सी कई प्रकार की जानकारी है जो कईयों को मिलने से ज़्यादा पता लग जाती है।
उसकी प्लेट में उसको
ऑन कैमरा जो मैं आपको बता दिया कि इस प्रकार की सावधानी आप बरतिए और अपने पितरों का इस प्रकार से आगमन कीजिए। ओम श्री बालाजी महाराज की, शंकर भगवान की।
जय हो, जय हो।
और इस प्रकार से देखिए, एक जाते जाते एक चीज और सिखा देता हूं कि प्रार्थना में सबसे बड़ी शक्ति है। अगर आपको सही तरीका प्रार्थना करने का आ गया तो याद रखना आप बहुत कुछ पालोगे, क्योंकि मांगना और प्रार्थना करना एक कला है। प्रार्थना इस प्रकार की कीजिए। अब हम भी तो प्रार्थना शुरू में करते हैं आपके लिए, हम अपने लिए थोड़ा करते हैं कभी भी। आप मंगल कामना आपके लिए करते हैं ना। तो इसी प्रकार से हम प्रार्थना, आप प्रार्थना कीजिए, जिस दिन प्रार्थना करना आ जाएगा कि जो आत्मा, चाहे अगर कोई प्रेत आत्मा आपके घर में है या कोई दुखी आत्मा घर में है, तो ये नहीं है कि हमने, क्योंकि परमा, आत्मा परमात्मा का स्वरूप है, एक ही शक्ति से दूसरी शक्ति को जन्म दिया है, उसी का अंश है, और उस अंश की कदर वही जानता है उसको। लेकिन वो अंश जो है आपको एहसास आपके कर्मों को सुधारने के लिए आ रहा है। ये कोई आपके, आपके कर्म सुधर जाएं, वो कोई भगवान कोई, ये क्योंकि देखो कोई प्रेत आत्मा है या कोई भी चीज है या किसी भी प्रकार की कोई भी करा कराई चीज होती है, ये कोई ऐसे नहीं होती, ये हमारे कर्मों को मेंटेन करती है। तो ये मैंने कुछ बताया है आपको, तो आप सब अच्छा लगा होगा आपको ये जानकारी, तो कमेंट बॉक्स में आप अपने व्यूज दे सकते हैं, जय श्री राम दे सकते हैं, ओम पितृदेवाय नमः, ओम पितृदेवाय, ओम पितृदेवाय, जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।
जय श्री राम लिख देना। नमः नमः नमः। जय श्री बालाजी।